उपमंदल पंदर के चोहार घाटी के राज के वरिष्ट मादे मिक पाठशाला बरोट की प्रवक्ता निशा ठाकुर को नेशनल अवार्ड से नवाजा गया है। कि उनके इस प्रयास को जन जन तक पहुचाया गया, वह अब टीवी के जरिये घर घर तक पहुचाया जा रहा है। इसके लिए शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाच ने भी उनकी पीर थप थप आई थी। बता दे कि निशा की अपनी पाठशाला की साथ-साथ आन्य स्कूलों के लगभक तीन सौ विद्यार्थी उनके कंटेंट्स पढ़ रहे हैं। इसके साथ ही में आभारविक्त करती हूँ हिमाचल एकतामच का जिन्होंने मुझे रास्ट्रे पुरसकार एबं करोना योधा पुरसकार देकर समानित किया। हमारी सरकार की गाइडलाइन्स के चलते लॉक्टाउन के समय मैंने 10 एप्रिल से यूटूब के माध्यम से बच्चों को सुचारू रूप से शिक्षा देना शुरू किया था। प्लस वन प्लस टू हिंदी विशे के साथ साथ में बच्चों को अपने चैनल के माध्यम से जीके की शिक्षा भी दे रही हूँ। आज लगभग 300 विद्यार्थी सुचारू रूप से शिक्षा ग्रहन कर रहे हैं। मेरे इस चोटी से पर्यास की तारीफ मानिय सिक्षा मंत्री महोदे भी अपने शोशल मेडिया पेश के माध्यम से कर चुके हैं। यह मेरे लिए बहत गर्व का विशय है। धन्यवाद। यह मेरे बहत गर्व का विश से रहे हैं। झाल झाल